फ्रेंड्स, मैं educator Sunny Singh, welcome back. आज हम आपको प्रशिक्षित स्नातक अंक गणित का, मैथ का जो है कटअप बताएंगे और दो ऐसे केस जो कोर्ट में गए हैं उन पे जो है थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। और वीडियो को आराम से सुनिएगा आप लोग, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि देखिए पूरा नहीं देखेंगे और उसको स्किप करके देखेंगे तो मेरी बातों को समझ नहीं पाएंगे। सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं कि 22 तारीख को जो है एलोकेशन का रिजल्ट आया, जैसे आप साइड पे देख रहे हैं, और 24 तारीख को रिमाइंडर पैनल का रिजल्ट आया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जिन लड़कों को इन्होंने, जितने भी लड़के हैं आप उसको ऐड कर लीजिएगा, उन बच्चों को ऐड करने के बाद वो उतनी पूरी वैकेंसी हो नहीं पा रही है जितनी वैकेंसी इन्होंने 2013 के विज्ञप्ति में दिखाया था। मैं आपको सर्वप्रथम 2013 की विज्ञप्ति में कितनी सीट आ, सीटें इन्होंने दिखाया था मैं आपको ये दिखाता हूँ। ये माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का 2013 की विज्ञप्ति है, ठीक है। और आप यहाँ पे मैथमेटिक्स में देख लीजिएगा, देखिए यहाँ पे प्रशिक्षित स्नातक देख लीजिए, ऊपर पहले देख लीजिए, सीट ज़्यादा है तो आप ऑब्वियस सी बात है, सब दिखाने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। गणित में बालक वर्ग में चार चार सौ चौंसठ सामान्य में है, दो सौ इकसठ ओ बी सी में है, दो सौ बावन एस सी में है, दो एस टी में है, ठीक है। टोटल नौ सौ संतानवे सीट बालक वर्ग वन में है गणित में, और बीस तेईस चौदह मिला के टोटल सत्तावन सीट जो है बालिका वर्ग में है। आप लोग एक बार फिर से देख लीजिए, ये प्रशिक्षित स्नातक गणित की सीटें हैं नौ सौ उन्यासी और सत्तावन, आप एक हज़ार एक हज़ार बीस के आसपास जोड़ लीजिए। लेकिन जो इन्होंने रिजल्ट लाए हैं ये लोग, वो उतना रिजल्ट लाए नहीं हैं, बहुत कम रिजल्ट लाए हैं। आप लोग साइट पे जाके जो है आ, दोनों रिमाइंडर पैनल के और एलोकेशन के जितने लड़के हैं उनका आप देख लेंगे तो बहुत कम सीटें हैं। मतलब आप समझ लेंगे कि आप, मैं आपको बता दूं, गिन के लगभग डेढ़ सौ या पौने दो सौ लड़कों को ही इन्होंने आवंटित किया है। मैं आप लोगों को वीडियो देखिए, मैं आपसे फिर बोल रहा हूँ, ये बोर्ड बहुत इरेगुलर है। मैं आपको अब अभी तक जितने भी केस रिजल्ट आ रहे हैं, ठीक है, वो कोई भी रिजल्ट फ्रेश नहीं आ रहा है। सब रिजल्टों में एक एक दो दो चार चार केस जो है हाई कोर्ट आए, हाई कोर्ट में गए हैं और उच्चतम न्यायालय में भी गए हैं। बिना लड़के लड़े, बिना लड़का लड़के जो है आप जो है लड़े, इन्होंने कोई रिजल्ट नहीं दिया है। बिना न्यायालय में गए इन लोगों का जो है जिसे लगता है पेट ही नहीं भरता है, ठीक है। तो मैं आपको एक बात बता दूं, पहला पहला केस नंबर देख लीजिए, इसमें पुनर्मूल्यांकन का बालक वर्ग में था, कोई लड़का था यतेंद्र कुमार। यतेंद्र कुमार ने रिट दाखिल की थी, जिसमें इन्होंने कहा कि इनका सबसे हाईएस्ट मार्क है, तो इनको जो है ऋषि कुमार के जगह पे जो है इनको जो है कार्यभार संभालने के लिए बोला कि पहले ऋषि कुमार कहीं कार्यभार संभाल रहे थे, वो नहीं संभाल पाए, तो उसकी जगह पे जो है आप पढ़ सकते हैं आराम से। तो उसकी जगह जो है मतलब आप समझ लीजिए कि कोई और कार्यभार संभाल रहा था, किसी का रिजल्ट पहले आ चुका था, किसी बंदे ने दो कोर्ट की शरण ली और फिर से पुनर्मूल्यांकन करवाया, तब जाके जो है उसको फिर संस्था आवंटित हुई। आप बोर्ड में होने वाले अनियमितता को समझ सकते हैं। मेरा वीडियो, मेरा चैनल केवल और केवल बोर्ड, उत्तर प्रदेश बोर्ड और यूपीपीसीएस के जो है कमीशन पे आधारित है। मैं आपको उत्तर प्रदेश हायर सेकेंडरी का जो एग्ज़ाम होता है, जिसको हायर सेकेंडरी वाले कराते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर का, उसमें कितनी इरेगुलरिटी है उसको भी मैं बताऊंगा। पहले आप लोग इसको देख लीजिए। इसमें लिखा हुआ है कि इसमें बालक वर्ग बालक संस्था हेतु ये अनुक्रमांक यतेंद्र कुमार की मेरिट तीन सौ उनहत्तर संशोधित चयन परिणाम में चयनित होने वाले सभी अभ्यर्थियों से अधिक है, इसलिए याची को सर्वोदय विद्या मंदिर इंटर कॉलेज बिरनई फतेहपुर में टीजीटी मैथ सामान्य पे एलोकेट किया जाता है। विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार तेरह देख लीजिए, जिसको ऋषि कुमार के कार्यभार न ग्रहण करने के कारण रिक्त स्थान पे उसी विज्ञापन पर संशोधित परिणाम के बाद जो है वो ज्वाइन करवाया जा रहा है। आप ज़रा सोच लीजिए कि मतलब आयोग पहले जो है, देखिए पहले जो है जब से जियो और जब से फोर जी का क्रांति आई, उससे पहले आप लोग भी इतना जो है साइबर पे जाके तो सब कुछ चेक करते तो रहे होंगे, चेक तो नहीं करते होंगे इस तरह से यूट्यूब पे कोई ना कोई जानकारी तो देता रहा नहीं होगा। लेकिन ये लोग दो हज़ार तेरह में, दो हज़ार तेरह का जो एग्ज़ाम दो हज़ार सोलह में कराया गया था उसका रिजल्ट पहले भी ला दिए ये लोग। उसमें किसी और लड़के को इन्होंने ऋषि कुमार को अलॉट किया था कोई कॉलेज, कोई लड़का कोर्ट में गया और कोर्ट में गया, सबसे बड़ी बात सोचिए कि जो लड़का कोर्ट में जाता है उसका सबसे हाईएस्ट नंबर आता है और उसको जो है दिया जाता है कॉलेज। ठीक, इसके बाद देखिए ये केवल यतेंद्र कुमार की एक न्यायालय में रिट चल रही थी जो यतेंद्र कुमार जीते हैं। इसके अलावा या देख लीजिए याचिका संख्या शहजाद वली, शहजाद अली व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश सरकार का भी एक मामला चल रहा था जो अट्ठाईस दो हज़ार अट्ठारह को जो है अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह का इसका रिजल्ट आया है। ये भी पुनर्मूल्यांकन का मामला था। सोच लीजिए कि मतलब आयोग बिना जो है पैसा खाए, बोर्ड बिना पैसा खाए कोई कुछ नहीं कर सकता। बहुत से हमारे फ्रेंड्स पूछ रहे हैं कि सर कब आएगा रिजल्ट, कब आएगा रिजल्ट, जो है कब आएगा रिजल्ट। मैं बोल रहा हूँ कि पहले रिवाइज आंसर की तो आ जाए। और रिवाइज आंसर की मैं आपको बता दूँ, चाहे किसी भी विषय का हो, अगर छः सात आठ क्वेश्चन विवादित हैं तो आपको एक से दो क्वेश्चन जो है मात्र हो सकता है आयोग बदले या वो भी नहीं बदलेगा, क्योंकि वो चाहता है कि आप लोग कोर्ट में जाइए, पुनर्मूल्यांकन हो और ये प्रोसीजर बहुत देर तक चले, ताकि हम जल्दी जल्दी भर्तियां ना करवाएं। और जल्दी जल्दी भर्तियां नहीं करवाएंगे। देखिए शिक्षा विभाग पूरा तरह से माफिया और इस तरह पे ऑर्गेनाइज हुआ, ये ऑर्गेनाइज सेक्टर है। ठीक है, एक होता है ना, एक ऑर्गेनाइज क्राइम होता है, एक ये ऑर्गेनाइज सेक्टर हो गया है।
करप्शन का ऑर्गेनाइज सेक्टर है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि कट ऑफ देख लीजिए आप लोग, बालक वर्ग वन का कट ऑफ मैं आपको बता दूं, इन लोगों को बताए हुए कट ऑफ के अनुसार आप लोग कट ऑफ देख लें। इकतालीस लड़कों को इन लोगों ने यहाँ करवाया है, ठीक है, और पाँच लड़कियों को। और आप रिमाइंडर पैनल में भी जाकर काउंट करेंगे तो लगभग पौने दो सौ के आसपास जो है आपको लड़के मिलेंगे। लेकिन मैं आपको विज्ञप्ति में दिखा चुका हूँ कि नौ सौ उन्यासी और लगभग सत्तावन उत्तावन के आसपास पूरा टीजीटी मैथ की सीट थी। कट ऑफ आप लोग एक बार देख लीजिए, ठीक है। कट ऑफ है मैथमेटिक्स में तीन सौ पैंसठ बालक वर्ग पर। मैं मैं बोल रहा हूँ, मैं बालक वर्ग वन की भी बात कर रहा हूँ, बालिका की भी नहीं बात कर रहा हूँ। बालक वर्ग वन में सुन लीजिए आप लोग, बालक वर्ग वन में जो कट ऑफ है तीन सौ पैंसठ है, ठीक। इसमें से जब 40 नंबर घटाएंगे, मैं आपको पहले बता चुका हूँ मेरे कट ऑफ निकालने का तरीका। 40 नंबर मैं किस लिए घटा रहा हूँ, क्योंकि 35 नंबर वाइबा का औसतन 50 में और 5 नंबर बीएड का। तो जब 40 नंबर तीन सौ पैंसठ में से घटाएंगे और उसको 3.4 से डिवाइड करेंगे तो छियानवे क्वेश्चन आएगा। मतलब छियानवे क्वेश्चन जनरल का कट ऑफ गया है दो हज़ार तेरह का। ओबीसी का आप देख लीजिए, ओबीसी का पिछड़ा वर्ग में तीन सौ पैंतालीस पॉइंट वन वन है, ठीक है। तो तीन सौ पैंतालीस में चालीस घटाएंगे तो जो आउट, फिर उसको थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे तो नब्बे क्वेश्चन आएगा। इसी तरह आप जो है एससी का देख लीजिए, तीन सौ नब्बे है, दो सौ नब्बे, चालीस घटाएंगे दो सौ पचास बचेगा, थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे तो आपको जो है चौहत्तर क्वेश्चन बचेगा। मतलब जनरल का छियानवे नंबर है कट ऑफ, ओबीसी का नब्बे क्वेश्चन और एससी का चौरानवे क्वेश्चन। और एक विकलांग पीएच का भी है तीन सौ, आप जो भी पीएच कैंडिडेट होंगे आप देख लेंगे। तीन सौ में से आप चालीस घटा लीजिएगा, उसको थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड कर लीजिएगा। अब बाल, बालिका वर्ग में हम देखते हैं, ठीक है। ये बालक वर्ग का हो गया कट ऑफ, बालिका वर्ग का देखते हैं। मैं आप लोगों से बार बार कहता हूं कि आप लोग जो है, मैं चैनल के शुरू में नहीं कहना चाहता कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियो को और शेयर करिए। मैं बस ये कहूँगा कि आप लोग उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड से संबंधित कोई भी न्यूज़ आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ आपके पास, जो ही मैं ऑनलाइन हूँ आपके पास जो है नोटिफिकेशन आ जाए, जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन इसका चला जाए। और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिए। हाँ, वीडियो नहीं भी पसंद आए तो एटलीस्ट आप कमेंट करके हमको बताइए कि ये हमको पसंद नहीं आया, ठीक है। तो मैं आपको बोर्ड पे आने वाले जितने भी कट ऑफ हैं जो, और उसके बाद जो न्यायालय का मैटर है, मैं आपको सब बताने की कोशिश करूँगा। और वन बाई वन मेरे पास विज्ञप्ति दो हज़ार तेरह का पड़ा हुआ है, एक, एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी अच्छी गर्ल्स हैं, उन्होंने हमको भेजा था। मैं आपको वही विज्ञप्ति दो हज़ार तेरह का दे रहा, दिखाया हूँ। मैं दो हज़ार तेरह का इतनी पुरानी विज्ञप्ति मैं रख नहीं सकता, लेकिन मिल गई मुझे, इसलिए मैं आपको दिखाया कि नौ सौ साढ़े नौ सौ सीट जो है टीजीटी मैथमेटिक्स की थी, लेकिन उतना रिजल्ट आया नहीं है। आइए बालिका वर्ग का हम कट ऑफ देख लेते हैं। बालिका वर्ग में तीन सौ तेईस है, ठीक है। ये जनरल का देख लीजिए तीन सौ तेईस, तीन सौ तेईस को आप जब फोर्टी से डिवाइड सब्सट्रैक्ट करेंगे और थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे चौरासी क्वेश्चन गया है। बालिका वर्ग में चौरासी क्वेश्चन कटअप गया है जनरल का। ओबीसी का आप देख लीजिए दो सौ अस्सी है, दो सौ अस्सी में ओबीसी बालिका वर्ग ओबीसी का मैं बता रहा हूँ, दो सौ अस्सी में जब चालीस को घटाएंगे तो और थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे तो इकहत्तर क्वेश्चन आएगा। और ऐसे ही आप एससी का जब करेंगे तो उनसठ क्वेश्चन आएगा। मैं आप लोगों से फिर बता दे रहा हूँ, मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ कट ऑफ को। बालिका वर्ग में जनरल चौरासी क्वेश्चन, ओबीसी इकहत्तर क्वेश्चन, एससी उनसठ क्वेश्चन, ठीक है। बालक वर्ग में सुन लीजिए, जनरल छियानवे क्वेश्चन, ओबीसी नब्बे क्वेश्चन, एससी चौहत्तर क्वेश्चन और एक पीएच का दिया हुआ है, पीएच कैंडिडेट अपना निकाल लेंगे। अब मैं, अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि मैं आप लोगों को दो हज़ार सोलह का कट ऑफ कैसे बताऊं। क्यों? क्योंकि इन्होंने एक तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे जो भी लड़के हैं, पांच लड़कियाँ हैं आप देख लीजिए यहाँ पे, और इकतालीस लड़के, ठीक है। क्यों मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट आप देख लीजिए। देखिए ये जो है रिमाइंडर पैनल का रिजल्ट है, ठीक है। और इसको जब आप काउंट करेंगे तो लगभग पौने दो सौ के आसपास जो है आपको मिलेगा। तो मैं यही समझ पा नहीं रहा कि दो हज़ार सोलह का कट ऑफ मैं आप लोगों को कैसे बताऊं, ठीक है। तो आप लोग इतना समझ लीजिए कि अगर इस कट ऑफ के आसपास भी आप लोगों का कट ऑफ है, ठीक है, मैथमेटिक्स में जनरल का बालक वर्ग में, बालक वर्ग सुन लीजिए, जनरल का छियानवे क्वेश्चन, ओबीसी का नब्बे क्वेश्चन, एससी का चौहत्तर क्वेश्चन और पीएच का आप लोग देख लीजिएगा। बालिका वर्ग में जनरल का चौरासी क्वेश्चन, ओबीसी का इकहत्तर क्वेश्चन और एससी का उनसठ क्वेश्चन। आप लोग बस इतना समझ लीजिए, अगर इसके आसपास आपके मार्क्स हैं इस बार टीजीटी दो हज़ार सोलह में, तो आप अपने आप को जो है वाइबा के लिए प्रिपेयर करना शुरू कर दीजिए। और मैं प्लीज़ बोल रहा हूँ कि चैनल जो भी मेरा वीडियो अपलोड होता है आप लोग जो है देखते हैं तो आप प्लीज़ लाइक करिए, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो, नहीं पसंद आता है तो मैं आप लोगों को फिर सिंसियरली कर रहा हूँ, जो भी कमी हो कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, और भी कोई इंक्वायरी हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इसलिए कि आप लोगों का सब्सक्राइब करना और लाइक करना ही मेरे लिए एक इंसेंटिव है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक एक दिन में जो है टीजीटी दो हज़ार तेरह का संस्कृत का जो अभी आधुनिक आया हुआ है उसका कट ऑफ, उसका रिजल्ट दिखा बता दूंगा, और उससे उसका कट ऑफ प्रेडिक्ट करके आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।